Good morning friends, welcome to teaching guru तो आज हम बात करेंगे working of low side float valve यानि कि जो हमारी float valve होती है low side float valve वो कहां पर में इस्तेमाल करते हैं और इसकी working क्या है तो जैसे कि ये इसके नाम में लिखा है low side float valve तो ये low pressure side में लगती है between evaporator and compressor section line हमेशा जो evaporator compressor के बीच में लगती है float valve ये low pressure side में लगेगी इस वीडियों हम दो तरह के float valve के बार हम बात करेंगे एक है low side float valve और दूसरी हमारी high side float valve और दोनों में difference देखेंगे कि दोनों में क्या difference है फरस्टी हम low side float valve के बारे में बात करते हैं तो इसमें क्या होता है low side float valve होती है ये constant level जो liquid refrigerant का evaporator में पास करती है एक यहाँ पर लेवल दिख रहा होगा आपको ये वाला constant level का जो हमारा liquid यहाँ देखें लेवल है यह जितना भी हमारा जो level जितना भी इसको चाहिए evaporator को एक constant level supply करती है ये low side float valve तो अब इसमें देख लेते हैं कि इसकी physical appearance कैसे इसमें क्या कुछ लगा हो है यहाँ पर आपको ये float pan दिख रहा होगा जो अंदर से ये hollow होता है ताकि ये आपको down hose के जैसे इसका pressure जो इसका flow है वोल्यम है वो नीचे कम या जादे होगा ये liquid का level है यहाँ पर suction line है जो आगे पास करेगा ये needle, needle और seat assembly है इसकी मज़से ये open और ये valve है ये close होगा needle की मज़से needle जैसे कि हम अपने घरों में टूटिया देखते है tap देखते है उसके वो needle system होता है ये open और close होगा ये liquid line है जहाँ से अंदर enter करेगा liquid, refrigerant ये screen लगई है, lead gasket है हम इसके बारे में नहीं पढ़ेंगे हम main points पढ़ेंगे कि इसमें हम क्या काम कर रही है ये float पहले है ये अंदर से hole होगा तो देखिए क्या होगा जब भी ये जो connected है ये एक तरफ से तो इस से connected है needle से connected है जो हमारी float valve है और दोसरी तरफ से ये suction line से ये connected है, suction arm भी हम इसको बोल सकते है क्योंकि ये देखिए आम कितरा से ये ऐसे rotate है 90 degree बे इन दोनों से ये connected है अब जैसी हमारा evaporator में pressure होगा जो level होगा evaporator में वो fall down, यानि कि वो नीचे चला जाएगा एक level से तो ये क्या करेगा ये जह हमारा ये pen है ये क्या करेगा, ये भी नीचे चलाएगा ठीक है, नीचे जाने की वज़से क्या होगा, ये इसका level हो कम हो जाएगा, लेवल जो आपके ये float इसके अपर तैर रहे ये कैसे काम करते है, जैसे कि हमारी गरों में जो tanky होती है, जब उसका पानी ठेंकियों में पानी कम हो जाता है, तो सब्रस्ट हो बोल नीचे गिर जाती है और जैसी पानी increase होता है तो वाल उपर जाके बंद कर देती है, जहांसे पानी हमाराँ अंदर आ रहा है अंदर कि इसी यह भी काम करती है, कि जैसी इसका level कम हुआ यह इसको जो यह needle valve है इसको push करेगी और यह इसका अंदर जैसी इसको अंदर ऐसे push करेगी यह वाली needle valve जहां पर मैं arrow लगा रहा हूँ तो यहां से यह open हो जाएगा यह liquid line open हो जाएगी और जो हमारा जो refrigerant है वो अंदर आ जाएगा जितना भी हमारा evaporator को जो vaporization में इस्तमाल करने के लिए जो refrigerant चाहिए वो desired liquid यानि कि desired level तक आ जाएगा जब भी हमारा जितना हमें लेवल चाहिए उतना जब हमारा desired level टक पहुंच जाएगा rigid हो जाएगा ठीक है desired level हमारा रीच हो जाएगा तो यह अपने जो float है यह ऊपर चला जायएगा यानिकि जितना भी हमें ऊपर करने इसको जितना भी level चाहिए यह ऊपर जाएगा upload pen और नीडल जो हमारी ये वापिस से बाहर आजाएगी बाहरा आने के वज़े से क्या होगा ये इसके साथ ऐसे स्टक कर जाएगी इसके साथ और जो हमारा जहां से हम लिक्विड लाइन जो लिक्विड लाइन है उसके अंदर से जो हमारा रेफ्रिजेंट भेज रहे हैं उसको ये बंद कर देगी तो ये क्या काम कर देगी एक constant जो हमारा level है उसको level को constant को level रख बनाए हुए है जैसे कि level कम हो जाते है ये अपने अपन हो जाती है level increase होने के वज़े से अपने आप ये बंद हो जाते है यानि कि constant level जो maintain करके रखती है evaporator में तो ये था इसका low side float valve का ये ऐसे वर करती है अब हम दूसरी देख लेते हैं कि जो हमारी high side float valve है वो कैसे काम करती है जैसे कि इसका नाम indicate कर रहा है ये high side float valve है यानि कि हम इसको high pressure side में लगाएंगे between condenser between condenser and evaporator के बीच में इसको high pressure side में लगाएंगे इसका भी function same ही है यानि कि इसमें थोड़े सी difference है वो बताते हैं कि कैसे कहा से difference है यह देखिए inlet from the condenser है यह यहां पर जो arrow show कर रहे है यहां पर inlet condenser का जहां से हम condenser को बेज रहे हैं आगे evaporator को हमने पास करना है यह हमारा सेम इसमें भी float wall float जो बोल लगी हुई है जो कि अंदर से hollow है जो इसके ओपर तैर रही है यह भी ऐसी का सेम काम करते कि इसको भी जो level maintain करके रखना है इवेपरेटर में कि कितना उसको supply देना है इवेपरेटर को यह open करते है जो इसको open करेगी और close करेगी needle valve को जितनी भी requirement है हमें इवेपरेटर में जितनी भी हमारी requirement है जो भी हमें चाहिए तो यह क्या काम करेगी अब यहां पर जो इसकी working है वो इसके उल्ट होती है जो हमारी low side pressure valve है इसके अंदर क्या होगा जब भी इसका जो जो यह level increase होगा तो यह float है यानि कि तिरेगी तिरने के वज़े से क्या होगी जब भी इसके अंदर जो पानी जो हमारा liquid level है रेफिजेंट बहुँसके हैं उसको जैसी वह increase होगा तो यह जो हमारी बोल है यह ऊपर चली जाएगी ठीक है उपर जाने के वज़ेसे क्या होगा जो हमारी यहां पर needle valve connected है यह निहां पर यह देखिए यह needle valve लेका है needle valve connected है तो यह भी यह needle valve क्या जाएगी यह open हो जाएगी और जो लिक्विड ये समय कर जोटेंगे जो लिक्विड रेफ्रेूटे है इन्टू अठी यह वक्रण Cities लो कर देटी एकलू से ट्वीदेगी इरा जो फनेड़ी यह पょर्णेंरियुक्व अजिर फेड़न रहेत न्मों है । तो और लेवल कम होने के वज़े से क्या होगा यह बोल हो जाएगी नीचे जो लिक्विड का लेवल है अगर डाउन चला जाएगा तो यह बोल से नीचे आजएगी और यह इसको बंद कर देगी जो हम जो यह एवापरेटर में लिक्विड जो रेफ्रिजेंट जा रहे है इस इसको बंद कर देगी जो हमारी लो प्रेस्टरर साइड बॉल दी इसमें इसका उल्ठ था भीन फाली को जो मारी हाईप्रेशर हाईड़ काम करते हैं तो आई होपा आपको सब को समझ में आँ गया वीडियो उच्छे लगी तो वीडियो जरूर कीजिए थेंक्यो